हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? तो हम लोग यहाँ ठीक हैं, आप लोग भी बहुत अच्छे होंगे। तो एक छोटा सा मंदिर दर्शन के लिए जा रहे हैं। यहाँ पे मम्मी, आदिता, मैं और अजीत। तो दो तीन दिनों से अच्छी बारिश हो रही थी, तो अब देखो कितना अच्छा माहौल बना हुआ है। जितना मुझे याद है मुंबई में तो हमें पे करके देखना पड़ता है, यहाँ पे तो बहुत ही खूबसूरत है। तो ऐसे बातों बातों में हम पहुंच गए। ये मेन एंट्रेंस है, pokkunny temple है जो Vadavnnur Kollengode district में आता है। पास ही में है, घर के काफ़ी पास में है ये टेम्पल। ये ऑडिटोरियम है जो बाजू में दिख रहा है आपको, और ये मेन एंट्रेंस है। अब हम नीचे की तरफ जाएंगे। एक्चुअली लेक के बीच में ये मंदिर आता है। इसकी एक कहानी है, जितना मैंने समझा है वहाँ पे जो पंडित हैं उनसे भी मैं पूछ रही थी। तो मुझे पर्सनली गांव के मंदिर बहुत पसंद है क्योंकि नीट क्लीन है। अभी तो बारिश के कारण थोड़े यहाँ वहाँ फूल पड़े हुए हैं, अदरवाइज तो बहुत खूबसूरत है यहाँ के मंदिर। ये है सर्पकाव, तो नाग मंदिर है वो। तो जनरली यहाँ के काफ़ी सारे मंदिरों में आपने देखा होगा एक नाग के भी प्रतिष्ठा की जाती है। तो ये रहा जो लेक जिसके बारे में मैं बात कर रही थी। कहा जाता है कि जो हमारे कोल्लंगोड के जो राजा थे उनको सपने में एक बार दिखाई दिया था कि स्वयं हमारे शिव भगवान यहाँ पे प्रकट हुए हैं और ये यहाँ पे उनकी प्रतिष्ठा करनी है। तो जब पंडित से बात की तो उन्होंने भी इस बात पे हामी भरी थी। उन्होंने कहा कि जब शिव भगवान काफ़ी क्रोधित थे और जब वो सैर के लिए निकले थे और जब उनका पैर, ये जगह उनको काफ़ी पसंद आया और जैसे उनका पैर ये गंगा जल पे जो गंगा जल पे लगते ही उनका गुस्सा जो है शांत हो गया था। तो यहाँ पे एक अच्छा आप एक कॉम्बिनेशन देख रहे हो कि जो हमारे गंगा देवी है और साथ ही साथ हमारे शिव भगवान दोनों का यहाँ पे मिलन है। और साथ ही साथ ये देखो आदिता काफ़ी गुस्से में है और रो रही है। एक्चुअली यहाँ पे एक मीन उठ भी एक होता है, तो मीन उठ का मतलब होता है मच्छियों को खाना देना। जो मुरमुरे होते हैं उसका एक बाउल दिया जाता है दस रुपए में, तो उसको दिया था मच्छियों को खिलाने के लिए, बट गलती से उसके हाथ से गिर गया था। और ये आप देख रहे हो काफ़ी मुश्किल है अभी उसमें निकालना। तो वहाँ के जो पंडित हैं उन्होंने बोला कोई बात नहीं, हम निकाल लेंगे। तो हम फिर हमने दूसरा बाउल खरीदा और अभी हम मच्छियों को खाना दे रहे। तो कुछ अजीत ने दिए, कुछ मम्मी ने दिए, कुछ मैंने दिए। आदिता को देने के लिए कहा तो वो नाराज़ थे, तो उसने बोला मैं नहीं दूंगी, आप लोग ही दे देना। तो यहाँ पे थोड़ा इस तरीके ये मेन है का मंदिर के एकदम ऑपोजिट में ही है। तो यहाँ के कुछ मच्छियों को हमने खाना खिलाया, थोड़ा सा मैं आगे जाकर भी दे रही हूँ, वहाँ वो तरफ के भी कुछ मच्छियों को भी खाना मिल जाए। तो बहुत मन में भी बहुत सुकून होता है कि लेकिन वो हम कभी हमारे हाथ से किसी को खाना खिलाए तो वही एक पुण्य की बात होती है। तो पर्सनली मुझे ये मंदिर काफ़ी पसंद है। और साढ़े पाँच बजे का समय था, तो जस्ट मंदिर ओपन ही हुआ था सुबह के बाद, शाम के साढ़े पाँच बजे का समय। तो ये देख रहे हैं आप शिव भगवान का जो प्रतिष्ठा है जो लेक के बीच में। तो यही संकल्प है यहाँ पे कि ये लेक के बीच में ये मंदिर है और जब ये बारिश और काफ़ी बारिश होगी और तो तो ये जो पानी का लेवल है ये और ऊपर होगा। तो जब आपके पैर के करीब हो जाता है पानी तो डेफिनेटली आप भी फील कर सकते हो जो शिव भगवान ने फील किया होगा, जो शांतता हमारे दिल में हो जाती है, जो मन में जो विचार है, दुख है, मेरे ख्याल से इस पानी के वो ठंडाई से वो भी ठंडा हो जाता है। तो काफ़ी सुकून था यहाँ पे आने के बाद, तो अच्छा रहा हम लोग का दर्शन। आदिता फिर थोड़ा सा मान गई, वो भी समझ गई कि लाइक गलत उसके हाथ से गलती हुई है, वो भी सॉरी बोलकर वो भी खुश हो गई, उसने भी अपना अच्छे से प्रार्थना कर लिया था। तो ये मंदिर के सामने का ही व्यू है। तो यहाँ पे ये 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 बहुत बड़ा लेक है एक्चुअली, और साथ ही साथ यहाँ पे एक सुविधा की गई है कि जो यहाँ से नहाकर आप शुद्धि होकर या गिले कपड़े में भी आप मंदिर जा सकते हैं। तो ये रहा मंदिर के पास का ही व्यू है। अच्छा, काफ़ी अच्छी खेती फैली हुई आपको दिख रहा है। काफ़ी दिनों से बारिश पे हो नहीं रही थी एक्चुअली, अब अभी कुछ दिनों से ही बारिश चल रही है, तो मेरे ख्याल से फार्मर्स भी बहुत खुश रहेंगे क्योंकि बारिश हो चुकी है उनके खेतों में, अभी पानी के लिए जो तंगी हो रही थी, जो मुसीबतें हो रही थी, अब वो नहीं है। तो इस इस तरह रहा हम लोगों का Pokkunny temple visit. आप लोग बताइए कैसा लगा आपको, कभी यहाँ आना हो तो डेफिनेटली विजिट कीजिए। Thank.